अब जाके आप बिल्कुल सही वीडियो पे आ चुके हैं। अगर आपका भी फेसबुक अकाउंट हैक हो चुका है, किसी ने आपके आईडी का फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी ये चेंज कर दिया है, तो उस स्थिति में भी आप बड़ी आसानी से अपने फेसबुक अकाउंट को रिकवर कर सकते हैं हैक होने के बाद भी। ध्यान से वीडियो को एंड तक, आखिर तक देखते रहिए। वैसे वीडियो देखते देखते एक ही रिक्वेस्ट, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना।
वैसे आज की इस वीडियो में 14 लाइक का ही टारगेट है, कंप्लीट होना ही चाहिए।
तो लाइक ज़रूर करना एंड वीडियो देखते देखते कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है तो, तो निसंकोच कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना। एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो पहले सब्सक्राइब करके रखना, बेल आइकॉन पे क्लिक करना, कमेंट करते उस टॉपिक की वीडियोस आप देख सकते हैं और भी कई सारे वीडियोस आते जाते रहते हैं। ओके, तो चलिए विदाउट एनी वेस्टिंग your time जानते तरीका। तो फ्रेंड्स यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन है, आप स्टेप बाय स्टेप सब स्टेप ध्यान से फॉलो करिए। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। जी हाँ, अपने फेसबुक एप्लीकेशन का अभी यूज़ ना करें, डायरेक्टली क्रोम ब्राउज़र ओपन करें। जैसे क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे तो यहाँ पे क्रोम में आपको गूगल में सर्च करना है फेसबुक अकाउंट हैक्ड। जैसे आप सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट लिंक आपके सामने आ जाएगी। तो यहाँ पे लिखा है hacked and fake accounts Facebook help centre. अब इस वाले लिंक के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे हैक अकाउंट में फर्स्ट ऑप्शन है जहाँ पे लिखा है अगर आपको लगता है आपका फेसबुक अकाउंट हैक हो गए आपके अनुमति के बिना, तो उस स्थिति में आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे गेट स्टार्टेड का बटन आपके सामने आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे सिंपली आपको नीचे आना है फ्रेंड्स। नीचे आने के बाद थ्री ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे। टॉप के दो ऑप्शन ही आपके लिए इम्पोर्टेंट है। ओके, अब यहाँ पे पहले ऑप्शन में लिखा है something else gain access to my account, मेरा अकाउंट किसी और ने एक्सेस कर लिया है। सेकंड ऑप्शन, मेरे फ्रेंड का अकाउंट किसी और ने एक्सेस कर लिया है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, फर्स्ट वाले ऑप्शन पे ही क्लिक करना है। ओके, आपका अकाउंट हैक हो गया है ना, तो उस स्थिति में फर्स्ट वाले ऑप्शन पे ही आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद नीचे आना है। अब आगे आपको फेसबुक पूछेगा, यहाँ पे ये जान के हमें दुख हुआ है आपका अकाउंट हैक किया गया है, क्या आप खाते को लॉगिन करने में सक्षम है? है तो यहाँ पे यस कर सकते हैं, I can still log in, या लॉगिन नहीं कर पा रहे हो तो उस स्थिति में नो I can't log in, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो अब हम लॉगिन नहीं कर सकते तो उस स्थिति में नो I can't log in पे मैं क्लिक कर देता हूँ। अब जैसे क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे आना है। आगे फेसबुक पूछता है कि आपका email address, phone number Facebook से लिंक है, तो उस स्थिति में आप यहाँ पे यस कर सकते हैं। अगर एक्सेस है तो उस स्थिति में आप यहाँ पे फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं, नहीं है तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं no I don't have access the phone number email address on the account. Okay, तो मैं अभी सेकंड वाले ऑप्शन पे टिक करूँगा। अब जैसे टिक करेंगे, टिक करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे आना है। नीचे यहाँ पे फेसबुक एक आपके सामने लिंक प्रोवाइड कर देगा। अब यहाँ पे इस वाले लिंक के ऊपर आपको क्लिक करना है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आपका Phone no है तो Phone no से आप अपने आईडी को सर्च कर सकते हैं। अगर उस बंदे ने, आगे के बंदे ने Phone no change किया तो उस स्थिति में आप यहाँ पे Email एड्रेस का यूज़ कर सकते हैं। तो उस स्थिति में आपको क्या करना है, search by your email address और Email इंस्टेड, इस वाले ऑप्शन पे टिक करना है। अब टिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे सिंपली वो Email एड्रेस आपको डाल देना है। तो Email एड्रेस अगर नहीं पता है तो उस स्थिति में आप अपना नाम भी सर्च कर सकते हैं, मतलब नाम से भी सर्च कर सकते हैं। पहले मैं Email एड्रेस से सर्च करके दिखाता हूँ। यहाँ पे सिंपली आपको सर्च करना है। Phone no का तो हमारे पास एक्सेस नहीं है, तो उस स्थिति में आपको क्या करना है, ट्राई अनदर वे पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको और कुछ इन्फॉर्मेशन इस तरह के आ जाएगी। अब यहाँ से भी आपको अगर एक्सेस मिल जाता है तो ठीक, यहाँ पे एक्सेस कौन-कौन से वो भी आप देख सकते हैं। पहले तो Email एड्रेस से, मतलब यहाँ पे जो दो Email एड्रेस है इस पे जो भी फेसबुक अकाउंट है उसे आप रिकवर कर सकते हैं। सेकंड एसएमएस से भी आप रिकवर कर सकते हैं। थर्ड, अगर आपका व्हाट्सअप नंबर लिंक था वहाँ पे तो उस स्थिति में आप व्हाट्सअप से भी अपने फेसबुक अकाउंट को रिकवर कर सकते हैं अगर हैक हो गए तो। ओके, ट्राई करके ज़रूर देखना इस वाले ऑप्शन पे। ओके, अगर नहीं है तो आप अपने गूगल अकाउंट का यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे पास तो Email का तो एक्सेस नहीं, आगे के बंदे ने Email भी चेंज किया है, तो उस स्थिति में आपको क्या करना है, यहाँ पे मैं not now पे क्लिक कर देता हूँ। तो इस स्थिति में क्या करना है, यहाँ पे आपके आईडी का नाम यहाँ पे डाल देना है। जैसे यहाँ पे मैं डाल देता हूँ महेश हराड़। अब मैं यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देता हूँ। दोनों में से जो भी आपका आईडी है उस आईडी पे आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे फ्रेंड्स आप क्लिक कर देते हो तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो मेरे पास तो अभी नहीं है तो मैं ट्राई अनदर वे पे क्लिक कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स आगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे पास मोबाइल भी नहीं है, Email भी लिंक नहीं है। यहाँ पे आपको no longer have to access to details इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा फ्रेंड्स। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट के बटन पे आपको क्लिक करना है। अब Email एड्रेस यहाँ पे आपको डाल देना है, जो भी नया Email एड्रेस है वो यहाँ पे डाल दीजिए। Email एड्रेस डालने के बाद गेट कोड पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स इस Email आईडी के ऊपर एक कोड आ जाएगा, ओटीपी आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ओटीपी भी आ गया है। अब उस ओटीपी को डालने के बाद यहाँ पे सिंपली कंफर्म के बटन पे क्लिक करना। अब आगे आपको एक ऑप्शन मिलता है अपलोड आईडी का, तो यहाँ पे अपलोड आईडी के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे फ्रेंड्स क्लिक कर देते, क्लिक करने के बाद आपका पूरा नाम यहाँ पे आपको डाल देना है। तो मेरा अपना पूरा नाम यहाँ पे मैंने डाल दिया। अब यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करके जो भी आपके पास आइडेंटिटी आपकी, वो आपकी आईडी आप प्रूव करना चाहते हो तो पहले डॉक्यूमेंट सबमिट करना होगा। तो फ्रेंड्स डॉक्यूमेंट क्या क्या सबमिट कर सकते हो, आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस या कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट जहाँ पे आपका नाम या बर्थ डेट मेंशन हो, फोटो भी मेंशन होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं अपने आधार कार्ड को सबमिट कर देता हूँ। तो सिंपली यहाँ पे चूज़ फाइल पे मैं क्लिक करूँगा। अब यहाँ पे मैं अपने आधार कार्ड को फाइंड करता हूँ, ये रहा आधार कार्ड। अब मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद डन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ये फाइल ऐड हो गई है। अब यहाँ पे आपको नीचे आना है। तो फ्रेंड्स नीचे आने के बाद यहाँ पे सेंड के बटन पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे सिंपली मैं सेंड के बटन पे क्लिक कर देता हूँ। अब आगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे लिखा है thank you for submitting your ID to Facebook. अब आपको ईमेल के द्वारा फेसबुक कांटेक्ट करेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो अभी अभी मुझे यहाँ पे ईमेल आया है कि मेरा अकाउंट यहाँ पे रिकवर हो गया है। तो फ्रेंड्स ऊपर मेरा नाम भी शो हो रहा है Mahesh, thanks for confirming your identity. अब यहाँ पे रिसेट पासवर्ड का ऑप्शन भी मुझे आ गया, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब क्लिक करने के बाद फिंगरप्रिंट लगाने के बाद मैं यहाँ पे थोड़ी देर वेट करता हूँ। वेट करने के बाद आप देख सकते हैं नया पासवर्ड डालने का ऑप्शन यहाँ पे आ गया है। अब सिंपली यहाँ पे मैं नया पासवर्ड डाल देता हूँ। अब पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे मैं नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आईडी रिकवर हो गई है। मैं अपने आईडी को अब बड़े आसान से यूज़ कर सकता हूँ। अब यहाँ पे भी आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। कमेंट करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे जरूर क्लिक करना। इसके दो बेनिफिट है। पहला बेनिफिट ये कि आप उस कमेंट के ऊपर की वीडियो देख सकते हैं। Second, informative and tips and tricks के रिलेटेड वीडियो इस चैनल पे आते जाते रहते, तो उन वीडियोज़ को आप देख सकते हैं। अब जाते जाते इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना फ्रेंड्स। धन्यवाद, अत्यंत आभारी वीडियो देखने के लिए। Thank you.